नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Star Trading Friend में। आज हम बात करेंगे इस CRYPTO करेंसी के बारे में जिसका नाम है CORE COIN, और आज हम बात करेंगे फ्यूचर प्राइस प्रेडिक्शन के बारे में। चलते हैं चार्ट पे। आप देख सकते हैं अभी मैं मंथली चार्ट पे हूँ और यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे ट्रेंड लाइन, और ये हो गया इसका सपोर्ट ट्रेंड लाइन। सो देख सकते हैं ये कैंडल्स यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद ऊपर की तरफ जा रहा है, और ये हो गया इसका रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन। सो देख सकते हैं ये कैंडल्स इसी चैनल पैटर्न में मूव कर रहा है। सो कैंडल्स कंटिन्यूसली फॉल हुआ, फॉल होने के बाद यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद अगेन ये कैंडल्स ऊपर की तरफ गया, अभी फ़िलहाल फॉल हो रहा है और uh, जैसे ही ब्रेकआउट होगा कैंडल्स ऊपर की तरफ जाएगा। सो ये हो गया इसका रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन, और uh, जैसे ही ब्रेकआउट होता है कैंडल्स ऊपर की तरफ जा सकता है, और इसका जो फ्यूचर टारगेट है अराउंड 3.75। प्रीवियसली इसका टारगेट था 4.2, और इसके पहले जो इसका जो स्टार्ट हुआ फॉल होना, ये इसका रेजिस्टेंस पॉइंट था अराउंड 4.6। सो इस तरह से कैंडल्स मूव कर रहा है। ओके, जैसे ही ब्रेकआउट होगा कैंडल्स ऊपर की तरफ जाएगा, तो ये हो गया इसका रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन और ये हो गया सपोर्ट ट्रेंड लाइन। सो इसी चैनल पैटर्न में फिलहाल फॉल हो रहा है और जैसे ही ब्रेकआउट होगा कैंडल्स ऊपर की तरफ जा सकता है। सो अगर आप वीकली चार्ट में जाओगे देख सकते हैं कि कैंडल्स कैसे मूव कर रहा है, और यहाँ देख सकते हैं इसी चैनल पैटर्न में कैंडल्स अभी मूव कर रहा है। अभी आ, आ, ये अगर आप यहाँ पे आ, देख सकते हैं कि कैंडल्स अभी फॉल हो रहा है। अगर आप डेली चार्ट में जाओगे देख सकते हैं कैंडल्स अभी कंटिन्यूसली इसी चैनल पैटर्न में मूव कर रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे ये हो गया इसका resistance trend line. Okay, draw कर लेते हैं। ये हो गया इसका रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन और ये हो गया इसका सपोर्ट ट्रेंड लाइन। सो इसी चैनल पैटर्न में फिलहाल कैंडल्स मूव कर रहा है और देख सकते हैं अभी कैंडल्स ये नीचे की तरफ आके फिर से ब्रेकआउट देता है तो ऊपर की तरफ जा सकता है। तो ब्रेकआउट के बाद आपका जो एंट्री प्राइस होगा 875 है, टारगेट होगा अराउंड 1.00। सो इस तरह से कैंडल्स मूव करेगा और यहाँ से ब्रेकआउट होता है ऊपर की तरफ जा सकता है, नहीं तो नीचे आके यहाँ से ब्रेकआउट हो सकता है। तो देख सकते हैं क्लियरली कैसे अब कैंडल्स मूव करेगा। और अगर यहाँ से फॉल होकर ब्रेकआउट देता है तो एंट्री प्राइस होगा अराउंड 7745, स्टॉप लॉस होगा 7209 और इसका जो फ्यूचर टारगेट होगा अराउंड 3.78। सो कैंडल्स ऊपर की तरफ मूव करेगा। सो देख सकते हैं यहाँ पे फॉल के बाद ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद कैंडल्स ऊपर की तरफ गया और यहाँ पे टच होने के बाद फिर से कंटिन्यूसली फॉल हो रहा है। सो देख सकते हैं कि कैसे मूव कर रहा है। इसी तरह से आपको ट्रेड लेना है। सो ये सिंपल लग रहा है बट सिंपल नहीं है, आपको ट्रेडिंग लर्न करना है, उसके बाद ही ट्रेड लेना चाहिए, नहीं तो आपको बड़ा लॉस हो सकता है। नहीं तो आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सजेशन लेके ही ट्रेड लेना है। सो आज के लिए इतना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।